अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मैं हूं नताशा मलिक। आज हम एक Palazzo का Design तैयार करेंगे जिसके लिए मैंने ये तिरछी पट्टियां काट ली हैं। इस पट्टी की चौड़ाई तकरीबन एक इंच है। मैं अब इस पट्टी पे एक पैर का फासला रख के सिलाई लगाऊंगी। हम ये ध्यान रखेंगे कि सिलाई हमारी बिल्कुल सीधी हो और इक्वल फासला हो, यानी हम एक पैर का फासला ही रखेंगे, उससे ज़्यादा हम नहीं रखेंगे। और ये इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली है। अब जो इसका एक्स्ट्रा कपड़ा है वो मैं काट दूंगी। एक्स्ट्रा कपड़ा काटना बहुत ज़रूरी है। अगर हम एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं काटेंगे तो हमारी जो डोरी है वो गोल हो जाएगी, जो कि गोल डोरी हमें नहीं चाहिए। हमें थोड़ी सी चिपटी डोरी चाहिए। अब मैं नीडल की मदद से इस पट्टी को सीधा कर लूँगी। सीधा करने पे ये कुछ इस तरह से आएगी। इसी तरह से मैंने बहुत सी डोरियां तैयार कर ली हैं। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। इसी तरह से मैंने ये देखें डोरियां तैयार कर ली हैं और इनको आयरन कर लिया है। यहाँ मैंने कपड़ा लिया है जिसकी चौड़ाई अढ़ाई इंच है और इसको मैंने पेपर बुकरम पर पेस्ट कर लिया है ताकि डोरियां लगाने में आसानी हो। इससे ये फ़ायदा होता है कि हमारी जो सिलाई है वो सीधी लाइन में आती है। मैं इस पेपर पे हाफ इंच के मार्जिन्स लगा लूँगी। हाफ इंच के मार्जिन्स मैं पेपर के दोनों साइड लगाऊंगी। अब इन डोरियों को हम तीन तीन इंच पे रख के काट लेंगे, यानी तीन तीन इंच की हम डोरियां तैयार कर लेंगे। पेपर पर डोरियों को सिलाई करने से पहले हम एक एक इंच का निशान लगा लेंगे ताकि हमारी सब डोरियां सेम फासले पर बने। इसी तरह मैं दोनों साइड पे एक एक इंच का निशान लगा लूँगी, एक एक इंच का फासला रख के, ताकि हम बराबर फासले पे दोनों साइड से डोरियां लगा सकें। पहली डोरी को तो हम सिंगल रखेंगे, लेकिन आगे जितनी भी डोरियां होंगी उनको हम दो दो डोरियों को क्रॉस की शक्ल में रख के सिलाई करते जाएंगे। हमारी जो सिलाई है वो मार्जिन के ऊपर ही रहनी चाहिए ताकि हमारी जो सिलाई है वो सीधी रहे और हमारा Design बिल्कुल नीट बने। इसी तरह पूरे पेपर पे ये क्रॉस में हम रखते जाएंगे और सिलाई करते जाएंगे। इसी तरह जब पेपर का आखिरी सिरा आएगा तो वहाँ भी हमने एक सिंगल डोरी ही रखनी है, यानी हम पेपर के दोनों सिरों पे सिंगल सिंगल डोरी रखेंगे। दरमियान में जितनी भी डोरी आएंगी वो हम क्रॉस में रख के इस तरह सिलाई करते जाएंगे। मैंने एक साइड पे सारी डोरियां जोड़ ली हैं। अब बारी है दूसरे मार्जिन की। दूसरे मार्जिन को आपने बड़े ध्यान से देखना है कि मैं किस तरह डोरियां घुमा के रख रही हूँ, यानी दो डोरियों को क्रॉस में दो बार घुमा के हमने मार्जिन पे रखना है और मार्जिन पे हमने वहाँ रखना है जहाँ हमने एक एक इंच का निशान लगाया था। ये निशान हमने इसीलिए लगाया था कि सब डोरियां बराबर आए, वरना मार्जिन नहीं होगा तो हमारी डोरियां टेढ़ी हो जाएंगी, जिससे Design हमारा अच्छा नहीं बनेगा।
तो इसी तरह हमने जो एक एक इंच का निशान लगाया हुआ है, इस तरह देखें जिस तरह मैं क्रॉस में लगा रही हूँ, इसी तरह आपने डबल क्रॉस करके इसको इसी तरह रख के और यहाँ पे सिलाई लगाते जाना है मार्जिन के ऊपर। पहली दो डोरियों का क्रॉस बना के उस क्रॉस पर दूसरी डोरी को मैं पॉइंट पे लेके आऊँगी, जो मैंने एक एक इंच का निशान लगाया हुआ है वहाँ पे ला के नेक्स्ट दो डोरियों को भी मैं इसी तरह डबल घुमा के उसको उसी पॉइंट पे लेके आऊँगी। यानी जिस तरह ऊपर वाले मार्जिन पे हमारी डोरियाँ क्रॉस में आई हैं, इसी तरह नीचे वाले मार्जिन पे भी वो क्रॉस में ही आएंगी। और हम उनको इस तरह ये देखें जैसे अब ये एक क्रॉस बन गया है और मैं नेक्स्ट डोरी को भी इसी तरह घुमा के और उनका ये देखें जिस तरह ये एक पॉइंट पे इसको इस तरह घुमा के और इस तरह क्रॉस में रख के मैं सिलाई लगा लूँगी। इसी तरह हम तैयार कर लेंगे।
सारी डोरियां।
इसी तरह इनको घुमाते जाएंगे और एक पॉइंट पे लाके दोनों का क्रॉस बन जाएगा और इसी तरह हम सिलाई करते जाएंगे। यहाँ ये पट्टी तैयार हो चुकी है। मैंने इसकी लेंथ अपने Palazzo के मुताबिक रखी है, आप भी अपने नाप के मुताबिक इसकी लेंथ रख सकते हैं। यहाँ मैंने Palazzo का सीधे वाला हिस्सा लिया है और पट्टी को मिड से निशान लगा लिया है। अब मैंने पट्टी को भी उल्टी साइड यानी दोनों का सीधा साइड एक दूसरे की तरफ होगा और मैं इसके ऊपर रख के इसको सिलाई कर दूंगी। अब मैंने सिलाई वहाँ करनी है जहाँ से पहले ही मेरी सिलाई हुई हुई है, वहीं उसी के ऊपर ही मैंने दूसरी सिलाई भी करनी है। इसके ऊपर सिलाई करने के बाद मैं इसको सीधा करूँगी और सीधे में भी मैं एक ऊपर एक सिलाई लगाऊंगी ताकि इसमें नीटनेस आ जाए मज़ीद। और मैं यहाँ पे बिल्कुल इनकी जो सिलाई है उसके मिड में एक सिलाई लगा लूँगी। आप इसको आयरन भी कर सकते हैं। आयरन करने से Design में बहुत ज़्यादा सफाई आ जाती है। अब हम Cutwork के लिए ये मैंने हाफ सर्कल कट किया हुआ है, इसको मैं पेपर बुकरम पर ड्रा करूँगी। पेपर बुकरम जो है वो उसकी चौड़ाई जो है वो तीन इंच है और लंबाई आप अपने Palazzo के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अगर आपका Palazzo ज़्यादा खुला है तो आप इसको मज़ीद लंबा रख सकते हैं। मैं यहाँ पे पैंट Palazzo बना रही हूँ इसलिए मैंने इसको इतना लंबा नहीं रखा। यहाँ पे मैं हाफ हाफ कर्व ड्रा करती जा रही हूँ। हाफ हाफ कर्व ड्रा करके मैं इसको इसके मुताबिक कटिंग कर लूँगी और इसको कपड़े पे चिपका लूँगी। यहाँ मैंने कपड़े को डबल रखा हुआ है, इसके नीचे भी एक कपड़ा मौजूद है और इस Cutwork के मुताबिक मैंने इसको सिलाई कर लिया है।
सिलाई करने के बाद मैं इसकी कटिंग करूँगी। सबसे पहले मैं कॉर्नर से कटिंग करूँगी ताकि इसके कॉर्नर्स जो हैं वो अच्छे बने, नीट बने। कॉर्नर्स का अच्छा बनना ज़्यादा ज़रूरी है। अब हमारे पास ये Cutwork तैयार हो चुका है। अब हम इसको Palazzo पे अटैच करेंगे। Palazzo पे अटैच करने के लिए सबसे पहले मैं इसकी सिंगल जो है, सिंगल लेयर हम पहले Palazzo पे अटैच करेंगे। यानी ये देखें ये डबल है तो मैं इसकी पहले सिंगल लेयर Palazzo पे अटैच कर रही हूँ। यहाँ पे जो मैं सिलाई लगा रही हूँ वो जो पहले से सिलाई लगी हुई है उसी के ऊपर मैं सिलाई लगा रही हूँ ताकि ये बिल्कुल नीट बने और कोई सिलाई इसके बाहर से नज़र ना आए। मैंने एक सिलाई लगा ली है। अब मैं इसको ऊपर की तरफ फोल्ड करूँगी। ये देखें यहाँ पे मैं इसको फोल्ड करके एक और सिलाई लगा लूँगी। ये मैंने एक्स्ट्रा रखा हुआ था, इस एक्स्ट्रा कपड़े को मैं काट दूँगी जो एक्स्ट्रा है, और फिर मैं इसको ऊपर से फोल्ड करके और इस तरह एक सिलाई लगा लूँगी। मैं सिलाई लगा के आपको दिखाती हूँ। ये देखें बिल्कुल इसके ऊपर जिस तरह हमने नीचे जो सिलाई लगाई है बिल्कुल उस सिलाई के ऊपर हम ये सिलाई लगाएंगे ताकि ऊपर से ये सिलाई नज़र ना आए। ये देखें हमारा Palazzo तैयार हो चुका है। ये बहुत खूबसूरत बना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।